Hi everyone, so true engineer की इस वीडियो के अंदर यार डिस्कस करते हैं अपन top 5 important questions, ठीक है, सिविल के अंदर। ओके, तो सिविल का एग्ज़ाम I hope आप लोगों ने प्रिपरेशन थोड़ी बहुत कर ली होगी उसके लिए। एंड जिसको नहीं पता है, देखो टॉप 5 तो आपके हेल्प करेंगे ही, जो आपको एग्ज़ाम आपका 2 तारीख को है मार्च के अंदर, तो ये आपको हेल्प तो करेगा टॉप 5, बट साथ में आपको कुछ चीज़ें भी करनी पड़ेंगी, है ना, जो कि क्या है इंपॉर्टेंट रिमेनिंग है। ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं है भाई, ज़रूर देख के आना। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में, पूरा कंप्लीट सब्जेक्ट है जो कि आपका basic civil engineering and mechanics इसी के अंदर। ओके, तो दोनों मिक्स्ड है। शुरू की 3 यूनिट सिविल है, then उसके बाद मैकेनिक्स है। तो एक एक करके पूरे पाँचों क्वेश्चन डिस्कस करते हैं एंड बेस्ट क्वेश्चन है पाँचों के पाँचों, पूरे पेपर के अंदर देख लेना, ठीक है। सभी बच्चों की हेल्प करी है True Engineer के अंदर, सभी लोगों की हेल्प हुई है। ओके, तो आप लोगों की भी जो रिमेनिंग 2 एग्ज़ाम्स बचे हुए हैं तो उसमें भी आप ये काम कर लोगे, थोड़ा सा और अच्छा हो जाएगा। ओके, तो बात करते हैं भैया इम्पोर्टेंट पहला क्या है वो बता दो। तो देखो फटाफट करेंगे, है ना, प्रैक्टिस आपके ऊपर है। क्वेश्चंस 5 बता दूंगा मैं, जो कि स्टार्ट करते हैं। तो पहले क्वेश्चन की अगर बात करें तो पहला क्वेश्चन है भाई dumpy level. ओके, तो dumpy level बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के अंदर पूरा सिविल का पार्ट है ये, ठीक है। प्रीवियस ईयर के अंदर बहुत बार पूछा गया, तो इसको कर लेना dumpy level को। ओके, एंड रिसेंट जो 2022 का पेपर था उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आया हुआ है एंड प्रीवियस ईयर के अंदर 2 से 3 बार आ चुका है। तो पेपर डिस्कस जैसे कि आपको पता है कि भैया कर ही देते हैं, तो इस बार भी कर देंगे। ओके, बट आप लोग प्रिपेयर करो अपने एंड से कि जो जो मैंने top 5 इंपॉर्टेंट और जो मैंने कंप्लीट यूनिट वाइज इंपॉर्टेंट मैंने डिस्कस किए हैं वो दोनों क्वेश्चंस आपसे लग जाएं, ठीक है। उसके अलावा ज़्यादा मेहनत आपको करने की ज़रूरत नहीं है, एक प्रीवियस ईयर मैं और डिस्कस कर दूंगा तो वो आपका पूरा कंप्लीट कर देता है सब्जेक्ट्स। ओके, तो I think so clear हो गया होगा पहला क्वेश्चन क्या है, dumpy level है, तो छोड़ना नहीं है, ठीक। फटाक से पहला question complete. Then next question की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई footing, ठीक है। footing आती है, footing के टाइप्स भी आते हैं, तो दोनों मिक्स कर लो, footing एंड इट्स टाइप। तो ये आपका सेकंड नंबर का क्वेश्चन है, इसको थोड़ा तरीके से प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। देखो जितने भी टॉप 5 हैं वो ले-, अच्छे क्वेश्चन हैं एंड लेटेस्ट एग्जाम्स के अंदर ये सारे पेपर के अंदर आने के चांसेस रखते हैं, ठीक है। पूरा एनालाइज करके ही top 5 इंपॉर्टेंट बनाया गया है। प्रीवियस ईयर देखा है, साथ में जो प्रीवियस ईयर में कुछ कुछ ऐसे टॉपिक है जो नहीं आए, कम आए, बट it may possible कि आपके जो एग्जाम्स अभी होने वाले हैं उसके अंदर ये मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से प्रिपेयर किए गए हैं ये सारे questions, most of the part है, सुपर इंपॉर्टेंट टॉप 5 है और ये एक्सपेक्टेड है, ठीक है। आपको भी पता है कि देखो टोटल क्वेश्चन बहुत आते हैं, आठ आते हैं, और आठ का पार्ट वन पार्ट टू करेंगे तो सोलह के आसपास तो आपको मिनिमम क्वेश्चन दिखने ही है। शॉर्ट नोट आ गया तो चार दिखेंगे, उसमें से एनी टू करने होंगे, मतलब सोलह से अठारह मिनिमम क्वेश्चन आपको दिखेंगे ही। ओके, अब उनमें से पाँच यहाँ से आ सकते हैं, तो बचे हुए पाँच, बचे हुए जो रिमेनिंग हैं वो कहाँ से आएंगे? वो रिमेनिंग वीडियोज़ है ना यार अपनी कंप्लीट है ना, वो जाके चेक करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में वहीं से आएंगे। ओके, टॉप फाइव तो आपकी हेल्प करेंगे ही, बट वहाँ से भी इंपॉर्टेंट जो मैंने डिस्कस किए हैं कंप्लीट सब्जेक्ट के, वो भी काफ़ी हेल्प करेंगे। ओके, तो ध्यान से, ठीक है। तो दोनों हो गए, footing हो गई, टाइप्स ऑफ footing मतलब हो गई, और dumpy level हो गया, दो क्वेश्चंस हो गए। तीसरे की अगर मैं बात करूं तो तीसरा है भाई survey station, super important topic है भाई, सुपर इंपॉर्टेंट, ठीक है। सर्वे स्टेशन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सर्वे के ऊपर, सर्वेइंग के ऊपर क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा देखने को आते हैं एंड पेपर के अंदर, ठीक है, सिविल के अंदर बहुत ही प्यारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये सर्वेइंग, सर्वे स्टेशन, इसको ज़रूर से करके रखना। इसके अंदर आपके पास दो चीज़ें और हैं, शैलो एंड डीप फाउंडेशन, तो इसको भी एक बार पढ़ लेना। हालांकि ये थोड़ा कम आया है, बट it में पॉसिबल कि यार आपके जो एग्ज़ाम है उसके अंदर ये देखा जा सकता है, तो शैलो एंड डीप फाउंडेशन को भी पढ़ लेना। ओके, समझ में आई बात? सर्वे स्टेशन कर लेना, शैलो एंड डीप फाउंडेशन कर लेना। तो शुरू के तीन क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर लिए आउट ऑफ टॉप फाइव। पहले मैं बात करूँ dumpy level, दूसरा अगर मैं बात करूँ तो footing एंड footing के टाइप्स, तीसरे की बात करूँ तो भाई survey station and shallow and deep foundation. Okay, तो ये टॉप थ्री तो ये हो गए। अब जो बच रहा है एक और क्वेश्चन जो कि सिविल का है, वो भैया काउंटर एंड काउंटर्स लाइन, ठीक है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा। काउंटर्स कभी पूछ लेता, कभी काउंटर लाइन पूछ लेता, कभी प्रॉपर्टीज ऑफ काउंटर लाइन के नाम से भी क्वेश्चन आ जाता है। मतलब कहने की बात यह है काउंटर्स एंड काउंटर लाइन्स पढ़ लो, काम खत्म हो जाएगा। ओके, समझ में आई बात? तो ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है counters and counters line. Okay, अब देखो ये अपने चार शुरू के जो क्वेश्चंस देखें वो क्या देखें, सिविल के आउट ऑफ फाइव, ठीक है। अब आप लोग सोच रहे होंगे भाई मैकेनिकल जो सॉरी मैकेनिक्स वाला पार्ट है उसमें कम क्यों बताया आपने, उसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन जो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है वही डिस्कस क्यों कर रहे हो। देखो बात ऐसी है, बात ऐसी है कि मैकेनिक्स के अंदर आपसे न्यूमेरिकल भी बन सकता है, फोर्स वोर्स कैलकुलेट करने को बन सकता है, फ्रिक्शन कैलकुलेट करने का न्यूमेरिकल पॉसिबल हो सकता है, तो आपको थोड़ा उधर एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। बट जो मैं फिफ्थ नंबर की बात कर रहा हूँ वो न्यूमेरिकल के हट से हट के बात कर रहा हूँ, which is theory, ठीक है। तो शुरू के जो चार मैंने डिस्कस किए हैं वो सिविल के हैं, बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही सुना आपने, सिविल के ही हैं वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब सिविल के ही हैं। क्यों है? क्योंकि सिविल का पोर्शन ज़्यादा आता है। एक बार आप प्रीवियस ईयर उठाओ, पेपर देखो, हर साल का यही है, हर साल का यही है इंजीनियरिंग एग्जाम में आपका जो B T two zero four subject है उसके अंदर सिविल ज़्यादा आती है as compare to mechanics. Okay, समझ में आई बात? इसीलिए टॉप फाइव में से चार क्वेश्चन सिविल के देखे गए हैं और जो जो चार आपको मैंने बताए बहुत ही महत्वपूर्ण है, हो सकता है चारों के चारों हो जाएँ आपके पेपर के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से प्रिपेयर करना है इसको कि छोड़ो कुछ नहीं। अब जो बात आती है भैया वो फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन पे आती है। तो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन मैंने आपको बता दिया कि मैं न्यूमेरिकल डिस्कस नहीं करूँगा, ठीक। न्यूमेरिकल आपको पता है किस तरीके से न्यूमेरिकल फ्रेम हो सकते हैं, दो तरीके से। एक तो फ्रिक्शन, फ्रिक्शन पूछ सकता है, ओके, फ्रिक्शन का न्यूमेरिकल बन सकता है। दूसरा जो न्यूमेरिकल बन सकता है भाई वो फोर्स फ्रिक्शन, इसके ऊपर तो पहला होगा। दूसरा जो बन सकता है वो भैया मोमेंट ऑफ इनर्शिया के ऊपर बन सकता है, रेडियस ऑफ गायरेशन के ऊपर बन सकता है। तो इसके भी न्यूमेरिकल पॉसिबल है, इसकी थ्योरी भी पॉसिबल है, बट अपन क्या डिस्कस करें थ्योरी, क्योंकि थ्योरी थोड़ी सी आसान पड़ेगी एज़ कंपेयर टू न्यूमेरिकल। देखो बात सुनो मेरी, अगर किसी को न्यूमेरिकल करना है तो फ्रिक्शन का न्यूमेरिकल कर लो, फोर्स का न्यूमेरिकल कर लो, आसान है। बट मोमेंट ऑफ इनर्शिया और रेडियस ऑफ गायरे, रेडियस ऑफ गायरेशन भी ठीक ही पड़ेगा, बट मोमेंट ऑफ इनर्शिया के numerical as compare to friction और फोर्स उससे थोड़े से टफ है, ठीक है। कहने का मतलब ये जो फोर्थ यूनिट है उसके न्यूमेरिकल कर सकते हो, फोर्स और फ्रिक्शन वाली यूनिट के आसान पड़ेंगे, ठीक है। बट अपन ने थ्योरी का डिस्कस करने की बात करी तो फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है शॉर्ट नोट्स, ठीक है। शॉर्ट नोट्स लिखने को आ सकते हैं और आते भी हैं। टॉपिक्स बता दो भैया किस किस के ऊपर आते हैं। भैया F B D free body diagram के ऊपर शॉर्ट नोट आ सकता है, बो नोटेशन इसके ऊपर शॉर्ट नोट आ सकता है, कोप्लेनर फोर्सेस इसके ऊपर शॉर्ट नोट आ सकता है, रेडियस ऑफ गायरेशन इसके ऊपर शॉर्ट नोट लिखने को आ सकता है। देखो जो फिफ्थ यूनिट आपकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया, उसके अंदर या तो न्यूमेरिकल फ्रेम होगा या थ्योरी फ्रेम होगी। न्यूमेरिकल आप मतलब चांसेस हैं आपसे बने या ना बने, बट थ्योरी आ जाएगी तो थ्योरी बन जाएगी। थ्योरी दो तरीके से ही पूछेगा, या तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में पूछेगा शॉर्ट नोट में, या तो फिर रेडियस ऑफ गायरेशन के बारे में पूछेगा। तो इन दोनों को अच्छे से प्रिपेयर कर लो, ठीक है। फोर्सेज में अगर पूछता है तो कोप्लेनर, एफ बी डी, ठीक है, इसी के ऊपर ज़्यादा पूछेगा। बो नोटेशन इंपॉर्टेंट है, तो ये चार टॉपिक तो आपके सामने दिख ही रहे हैं, तो इन चारों को कंप्लीट करके रख लेना, ओके। समझ में आई बात? मैंने क्या बताया भैया, पांचों के पांचों थ्योरी क्वेश्चंस बताएं। क्यों बताएं? क्योंकि ज़्यादा आने वाले हैं ये, ओके। अपन टॉप फाइव में चाह रहे हैं कि पांचों के पांचों मैक्स अपना यही ट्राई हो कि पेपर के अंदर आपको दिखें, एंड सेवन इंटू फाइव भी करते हो आप, या फोर्टीन इंटू फाइव करोगे तो पूरा पेपर ही हो जाएगा, बट ये सेवन मार्क्स के लिए ज़्यादा प्रेफर होगा। शॉर्ट नोट पॉसिबल है कि फोर्टीन मार्क्स दे के चले आएँ, बट जो रिमेनिंग चार क्वेश्चंस हैं वो सेवन सेवन मार्क्स ही देंगे। तो लगभग लगभग थर्टी फाइव से फोर्टी टू मार्क्स आपके इन पांच क्वेश्चंस में कवर होते हैं, ठीक है। अब बाकी देखते हैं कितने आते हैं। वैसे तो चांसेस हैं हाईली कि ये पांच क्वेश्चंस आपको पेपर के अंदर दिखेंगे, तो ये आप प्रिपेयर अच्छे से करना। इसके अलावा अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है ज़रूर प्रीवियस ईयर देखना, मैं डिस्कस खुद कर दूंगा True Engineer चैनल के अंदर भी। बट अगर आपके पास सफिशिएंट टाइम है, ठीक है, तो आप मेरी जो पुरानी वीडियोज़ हैं उसको ज़रूर देखना, लिंक डिस्क्रिप्शन। इतनी पुरानी नहीं है, जस्ट अभी कुछ दिनों पहले की वीडियो है, जिसके अंदर मैंने कंप्लीट जो बी सी ई एम जो भी है ना, basic civil engineering and mechanics, इसके इंपॉर्टेंट आपके लिए डिस्कस किए हैं कंप्लीट सब्जेक्ट के अंदर। वो भी कुछ ज़्यादा भर के नहीं है, लगभग यही दिखेंगे क्वेश्चंस, दो तीन एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होंगे, ज़रूर पढ़ लेना, काम आएंगे, ओके।
आई थिंक ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आया, वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने सर्कल, ग्रुप सर्कल में। बाकी चैनल सब्सक्राइब कर ही सकते हो। फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। सभी को बेस्ट ऑफ लक, बाय।